Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको आगे का टॉपिक कराने जा रही हूँ company law का, जो कि है disadvantages of joint stock company. चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले अगर किसी ने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए कि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है डिफ़िकल्टी इन फॉर्मेशन। हमने एडवांटेजेस तो कर लिए थे कि अगर हम कभी भी जॉइंट स्टॉक कंपनी को ओपन करते हैं या जॉइंट स्टॉक कंपनी के अगर हम मेंबर भी हैं तो हमें क्या क्या एडवांटेजेस होते हैं, ठीक है। अब जॉइंट स्टॉक कंपनी जो होती है उसके क्या क्या डिसएडवांटेजेस है। सबसे पहला है कि डिफ़िकल्टी इन फॉर्मेशन। अगर हमें कभी भी कंपनी का फॉर्मेशन भी करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट जो डिफ़िकल्टी आती है, सबसे मेन डिफ़िकल्टी यही आती है कि हमें उसको फॉर्म कैसे करना है, इनकॉर्पोरेट कैसे कराना है, रजिस्टर्ड किस तरह से कराना है। बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं कंपनी को बनाने के लिए, memorandum of association, article of association, बहुत सारी चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक्सपेंसिव भी होता है और टाइम कंज्यूमिंग भी होता है। तो मेन डिफ़िकल्टी सबसे पहली हमारी जॉइंट स्टॉक कंपनी की यही आती है। उसके बाद है possibility of fraud by promoters. Possibility बहुत ज़्यादा होती है कि क्योंकि प्रमोटर्स जो होते हैं कंपनी के लिए क्या सारा फॉर्मेशन का काम देखते हैं, डायरेक्टर्स अपॉइंट करते हैं, ये सारा एक्सपेंसेस का जितना भी खर्चा होता है ये प्रमोटर करता है। अब प्रमोटर ही अगर कोई फ्रॉड कर दे तो कंपनी चलना भी मुश्किल हो जाता है, या कंपनी जो है बाद में अगर प्रमोटर जो है वही डायरेक्टर बन जाए कंपनी का, या कंपनी के जो पब्लिक है उनके अकाउंट के साथ चीटिंग करे, या पब्लिक को जैसे बुलाते हैं प्रमोटर्स उनके साथ भी फ्रॉड हो, तो कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है कि जो प्रमोटर्स हैं कंपनी के वही फ्रॉड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये भी एक प्रॉब्लम आती है। उसके बाद है इनकरेजमेंट टू मोनोपोली। अगर कंपनी के पास बहुत सारे जैसे रिसोर्सेज होते हैं, कैपिटल के रिसोर्सेज हैं और बहुत से रिसोर्सेज हैं, तो कंपनी क्या करती है, बहुत सारा प्रोडक्शन करती है कि उसकी जो कॉस्ट है वो रिड्यूस हो जाए, तो स्मॉल कॉम्पिटिटर्स उनको जो है कम्पीट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से जो कंपनी है वो सारा का सारा मोनोपोली ले लेती है। ठीक है, एक तरीके से पूरी मार्केट को वही कंट्रोल करने लग जाती है और उनके पास कोई भी कॉम्पिटिटर नहीं होते हैं। फिर नेक्स्ट है इनकरेजमेंट टू स्पेकुलेशन। जो कंपनी के शेयर्स होते हैं जो फ्रीली ट्रांसफरेबल होते हैं, उस कंपनी के शेयर्स में क्या होता है, जैसे ही प्राइसेस जो हैं शेयर के वो पब्लिक डिमांड करती है, पब्लिक के हिसाब से ही जो है वो सेटल किए जाते हैं, तो जो भी प्रॉफिट निकल कर आता है वो भी बताया जाता है सारा। तो ये जो कंपनी के अकाउंट्स हैं, यही डायरेक्टर्स जो हैं कई बार क्या करते हैं, कंपनी के अकाउंट्स में ही हेरा फेरी कर देते हैं, कोई ना कोई चीज़ों को मैनिपुलेट कर देते हैं, जिसकी वजह से जो पब्लिक है वो कहीं ना कहीं लॉस में चली जाती है, वो शेयर्स बाय कर लेती है, अच्छा खासा पैसा उस पर लगा देती है, अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट जो है पब्लिक कर लेती है, पर एक्चुअल में उतनी वो इन्वेस्टमेंट के जो है शेयर्स की वैल्यू नहीं होती है। तो इस वजह से भी क्या होता है, पब्लिक को तो नुकसान होता ही है, बाकी ये जो है स्पेकुलेशन को भी इनकरेज कर देते हैं, जो कि सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से सही नहीं है। उसके बाद है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। अब क्या होते हैं कि कई शेयर्स जो होते हैं प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स होते हैं, कुछ शेयर्स इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं, तो उनमें जो डिविडेंड बढ़ता है तो सबसे पहले प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स जो होते हैं उनमें बढ़ता है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाता है कि उनको डिविडेंड बढ़ रहा है। तो नॉर्मली सी बात है कि मैनेजमेंट और वो जो वर्कर्स हैं उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होगा और जो इंटरेस्ट है उन दोनों का, क्योंकि वो तो सेम है नहीं, तो वो दोनों जो है एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट करेंगे और कहीं ना कहीं कंपनी का ही जो है नुकसान होगा। उसके बाद है एक्सेसिव लीगल इंटरफेरेंस। अब जो भी मेंबर्स होते हैं कंपनी के वो बहुत दूर दूर होते हैं, ठीक है, पर्सनली वो आके नहीं दे सकते, तो वो क्या करते हैं, जो शेयर होल्डर्स का जो राइट है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए जो गवर्नमेंट है उन्होंने इंडियन कंपनीज एक्ट बनाए हुए हैं। तो वो कंपनी जो लॉ बोर्ड है उनकी जितने भी कंपनीज का जो काम होता है, उनकी फंक्शनिंग होती है, तो government time to time check करती है। सारे जो भी लीगल अफेयर्स होते हैं कंपनी के उनको भी चेक करती है कि उन्होंने सही से किए हैं कि नहीं किए हैं, उनका मेमोरेंडम होता है, आर्टिकल्स होता है, वो सारा चेक करती है। तो कहीं ना कहीं लीगल इंटरफेरेंस ज़्यादा मिलती है जॉइंट स्टॉक कंपनीज के अंदर, तो ये भी एक तरीके से डिसएडवांटेज है। उसके बाद है लैक ऑफ सिक्रेसी। अब जो है जो अकाउंट्स हैं, एनुअल अकाउंट्स, वो पब्लिक के सामने पब्लिश किए जाते हैं, उनकी कॉपीज़ जो है वो रजिस्ट्रार को दी जाती है। तो इस सब चीज़ों से कोई भी पर्सन एक पे, फ़ी पे करके इन सबको देख सकता है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं सीक्रेट नहीं रहा, लैक ऑफ सीक्रेट है कि कंपनी क्या क्या काम कर रही है वो सारा पब्लिक देख सकती है। उसके बाद है delay in decision making. Decision making जो है उसमें भी बहुत बड़े एक डिले हो जाती है, क्योंकि क्या होता है पूरी मीटिंग्स रखी जाती हैं, कोई भी डिसीजन लेना होता है, तो इस वजह से जो डिसीजंस हैं वो लेट हो जाते हैं। नेक्स्ट है evils of large scale production. Sometimes क्या होता है कंपनी जो है लार्ज स्केल प्रोडक्शन करना शुरू कर देती है। अब लार्ज स्केल उसने प्रोडक्शन तो शुरू कर दिया, अब उसमें भी लेबर प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, लेबर ढंग से नहीं मिल रही है या मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो इसकी वजह से लॉ ऑफ डिक्रीजिंग रिटर्न्स जो हैं उसको झेलने पड़ते हैं, मार्केट को भी झेलने पड़ते हैं। तो कहीं ना कहीं बाद में आगे जब डिमांड होती है गुड्स की तो जो प्रोडक्शन है कहीं ना कहीं डिक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट है एक्सप्लोटेशन ऑफ शेयर होल्डर्स। जो ऑनरशिप है और मैनेजमेंट है कंपनी की वो अलग अलग हाथों में है। तो जो शेयर होल्डर्स हैं वो बहुत लार्ज हैं और कहीं ना कहीं फैले हुए हैं। तो जो डायरेक्टर्स हो, जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो कुछ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट करते हैं और वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो हैं वो कहीं ना कहीं शेयर होल्डर्स से ज़्यादा अपने इंटरेस्ट में काम करते हैं, जिसकी वजह से वो शेयर होल्डर्स को भी एक्सप्लॉइट कर लेते हैं, उनका भी कहीं ना कहीं पैसा ले लेते हैं, उनके साथ फ्रॉड कर देते हैं।
फिर नेक्स्ट है करप्शन। अब यहाँ पे जो कंपनीज़ हैं करप्शन भी होती है, पॉलिटिक्स चलती है कंपनीज़ के अंदर। बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज़ जो होती हैं बहुत सारा पैसा लगाती हैं इलेक्शंस के अंदर एक पार्टी को जिताने के लिए, और जब वो पार्टी जीत जाती है तो उससे कहीं ना कहीं करप्शन शुरू हो जाता है। जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं वो स्टार्ट कर देती हैं। और जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ होती हैं वो क्या करती हैं, जो मेंबर्स होते हैं लोकसभा के या कोई भी राज्यसभा वगैरह या तो उनको, उनके मेंबर्स को भी बहुत सारा अच्छा पैसा देकर जो पब्लिक है उनको अपने कंट्रोल में कर लेती हैं, कॉमन मैन को अपने कंट्रोल में कहीं ना कहीं कर लेती हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं करप्शन का पार्ट है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि जॉइंट स्टॉक कंपनी कहीं ना कहीं करप्शन करती है, पब्लिक की जो इन्वेस्टमेंट है, उनकी जो आ, उनका सारा लगाया हुआ जो पैसा है कहीं ना कहीं वो गलत दिशा में चला जाता है। स्पेकुलेशन भी जो मैंने अभी बताया था कि क्या करते हैं कि पब्लिक को दिखाते हैं कि हमारा बहुत अच्छे से चल रहा है और जितनी उस शेयर की वैल्यू नहीं है उससे ज़्यादा वो प्राइस स्पेकुलेशन के थ्रू ले लेते हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो है पब्लिक का एक्सप्लॉयटेशन होता है। ठीक है, तो आज हम करेंगे यहीं तक का ये टॉपिक, नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.